हेलो फ्रेंड, मैं Sushma मौर्य स्वागत करती हूँ आप सभी लोगों का अपने इस youtube Channel पर। फ्रेंड, आज हम 40 चेस्ट का ब्लाउज़ बनाने वाले हैं, बेल्ट ब्लाउज़। तो ये हमारा अस्तर है, इसको हम आगे और पीछे में डिफरेंस करेंगे डेढ़ इंच का, और उसके बाद इसको बराबर करते हुए इसकी चौड़ाई लेंगे बारह इंच। क्यों? क्योंकि दस इंच हमारी फिटिंग का रहेगा, यानी फोर्टी चेस्ट का बनाना है तो दस इंच हमारा एक बटे चार हुआ, एक बटे चार यानी दस इंच और दो इंच हम एक्स्ट्रा मार्जिन लेंगे। तो चौड़ाई हो गई और लंबाई हम लेंगे इसमें पंद्रह इंच, साढ़े चौदह पीछे का है और सोलह इंच आगे का है। इसके बाद हम बराबर करते हुए इसको फोर फोल्ड कर लेते हैं। ये बिल्कुल बराबर करते हुए, कम ज़्यादा ना रहे। फोर फोल्ड करने के बाद हम इसकी कटिंग कर लेंगे बराबर करते हुए। अब ये फोर फोल्ड हो चुका है फ्रेंड। अब इस पे हम मार्किंग करेंगे बिल्कुल बराबर करते हुए। तो सबसे पहले हम साढ़े पाँच इंच शोल्डर का निशान लगाते हैं। इसके बाद आर्म होल का निशान लगाएंगे साढ़े छः इंच। साढ़े छः आर्म होल का निशान लेते हुए और फिर इसकी गोलाई का निशान देंगे इस तरह से। हो गया। इसके बाद हम ढाई इंच गले की चौड़ाई लेंगे, फिर इसकी गहराई लेंगे साढ़े छः इंच आगे का गला हमारा रहेगा इस तरह से, और इसके बाद आठ इंच पीछे का है। शोल्डर डाउन होगा, फिर आगे गले का की मार्किंग हो जाएगी, गोलाई का शेप लगाएंगे। इसके बाद फिर पीछे का गले का शेप यू शेप ही बनेगा फ्रेंड, सिंपल ही है। तो सबसे पहले हम आगे वाला गला जो है उसे कटिंग करना स्टार्ट करते हैं और इसके बाद हम शोल्डर डाउन करेंगे, फिर साइड से कटिंग कर लेंगे। हो गया।
फिर दोनों पार्ट अलग करते हुए पीछे वाले पार्ट की गोलाई देंगे। ये गले की गोलाई जो होती है, कटिंग करेंगे इस तरह से। फिर इसमें डॉट का निशान लगाएंगे। शोल्डर के सेंटर लेते हुए यहाँ डेढ़ इंच तिरछा करते हुए डॉट का निशान लगाएंगे इस तरह से। इसके बाद फिर ये फ्रंट पार्ट जो हमारा है आगे का, इसको आगे से कट कर लेंगे। कट करने के बाद फ्रेंड आर्म होल की गहराई देंगे। आर्म होल की गुलाई जो होती है आगे में एक्स्ट्रा कटिंग जो होती है उसकी कटिंग देंगे। फिर बेल्ट का निशान लगाएंगे साढ़े तीन इंच इधर आगे की साइड और साइड में ढाई इंच। फिर तिरछा लेते हुए बेल्ट का निशान हम लगाएंगे। इसके बाद इसकी कटिंग कर देंगे। हो गया। अब डॉट का निशान आगे वाला, आगे का पोर्शन जो होता है इसमें हम डॉट का निशान लगाएंगे। ढाई इंच इधर से लेंगे और दो इंच का गैप करते हुए नीचे की, हाँ नीचे का प्लेट का निशान बनाएंगे। उसके बाद फिर साइड का भी दो इंच का डिफरेंस करते हुए ऐसे इस तरह से फिर ऊपर वाला डॉट का निशान। इसी तरह से हम दूसरी तरफ भी लगा लेंगे निशान। इसको ऊपर रख करके भी हम लगा सकते हैं, अलग-अलग से भी लगा सकते हैं। हो गया। तो आगे और पीछे हमारा कंप्लीट हो चुका है फ्रेंड। साइड करते हैं। इसके बाद ये बचा हुआ जो हमारा अस्तर का कपड़ा है इसे हम स्लीव बनाएंगे। तो स्लीव के लिए सबसे पहले हम इसको फोर फोल्ड करेंगे। फोर फोल्ड हो गया है, बिल्कुल बराबर करते हुए बंद वाली साइड हम ऊपर करेंगे और खुली वाली साइड नीचे करेंगे। इसमें तीन इंच निशान लगाते हुए मार्किंग करेंगे, बाजू का शेप का निशान लगाएंगे इस तरह से। फिर हम इसकी कटिंग कर लेंगे इस तरह से।
हो गया। फिर इसको खोलते हुए, और अगर ये कम प, कम पड़ता है तो साइड से ये जॉइंट भी ले लेंगे। नहीं कम पड़े तो नहीं लगाइए। तो हम इसको आर्म होल की गहराई ले लेंगे। हो गया। अब अस्तर की कटिंग हो चुकी है फ्रेंड। अब हम साड़ी का जो पीस है हमारा ब्लाउज़ का, उस पर रखते हुए निशान हम लगाएंगे। इसके बाद कटिंग करेंगे। पीछे का पार्ट सबसे पहले काटेंगे अस्तर पर रख के, बराबर बिछाते हुए कटिंग करनी है, बाकी तो इसमें कुछ नहीं है। इसी तरह से आगे के पार्ट की भी कटिंग करेंगे और स्लीव की कटिंग करेंगे। इस तरह से हमारी कटिंग कंप्लीट हुई फ्रेंड। ब्लाउज़ के बहुत सारे वीडियो हमारे चैनल पर अपलोड हैं, आप चाहें तो विज़िट कर सकते हैं। तो ये हमारा आगे का पार्ट, पीछे का पार्ट और बाजू वगैरह सब कुछ कट कर गई है। ब्लाउज़ से रिलेटेड यदि कोई आपका प्रश्न हो तो कमेंट ज़रूर करें। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें।